अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ band gobi gosht की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। ये band gobi gosht बनाने के लिए यहाँ मैंने गोश्त लिया है। गोश्त को अच्छे से वॉश कर लिया था मैंने। अब हम इसमें सॉल्ट ऐड कर देंगे वन टीस्पून, हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे half teaspoon, ginger garlic paste one teaspoon add कर दें, रेड चिली पाउडर ऐड कर देंगे वन टीस्पून। अपने हिसाब से ऐड करें, अगर आपको तीखा ज़्यादा या कम पसंद है उस हिसाब से ऐड करें रेड चिली पाउडर। और इसे अच्छे से मिक्स करके मैरिनेट कर लेंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए। आप चाहे तो हाफ एन आवर के लिए भी मैरिनेट कर सकते हैं। ये देखिए सभी पाउडर मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं गोश्त में। अब हम प्याज को कट कर लेंगे। वन मीडियम साइज़ प्याज लें और इसको अच्छे से बारीक कट कर लें। ये देखिए मैंने कट कर लिया है। अब हम कुकर को गर्म कर लेंगे, गैस की फ्लेम को हाई कर दें और ऑयल हीट कर लेंगे। टू टेबल स्पून ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें कटी हुई प्याज शामिल कर देंगे और इसे अच्छे से लाइट ब्राउन फ्राई कर लेंगे। ये देखिए प्याज का कलर चेंज होने लगा है। अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और मैरिनेटेड गोश्त ऐड कर देंगे। गोश्त को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, भून लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। ये देखिए गोश्त अच्छे से भून चुका है। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और फिर लीड लगा देंगे। लीड लगा देंगे और दो से तीन सीटी मीडियम टू लो फ्लेम पे लगा लें। यहाँ मैंने पत्ता गोभी को अच्छे से कट कर लिया है। अब हम इसको ग्रेट कर लेंगे। आप चाहे तो नाइफ़ से भी कट कर सकते हैं, लेकिन ग्रेटर से बहुत ही आसानी से बहुत बारीक सी कट जाती है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये मेथड। और इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे। ये देखिए मैंने सारी पत्ता गोभी को अच्छे से ग्रेट करके वॉश कर लिया है। गोश्त भी गल चुका है। अब हम इसको पतीले में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब हम इसको हाई फ्लेम पे थोड़ा सा पकाएंगे ताकि इसका एक्सेस वाटर ड्राई हो जाए। दो से तीन मिनट के लिए ही पकाएंगे, ज़्यादा नहीं। ये देखिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं, ये अच्छे से पकने लगा है। अब हम इसमें वॉश की हुई, ग्रेट की हुई पत्ता गोभी ऐड कर देंगे। बहुत ही आसान सी रेसिपी है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करते हुए पकाएंगे, चम्मच घुमाते जाएंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। ये देखिए अब लो फ्लेम पर पाँच से दस मिनट के लिए और मिक्स करते हुए पकाएंगे और फिर गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। अगर आपको नमक कम लगे तो ऐड कर दें।
लीजिए बनकर तैयार है मज़ेदार सी band gobi gosht. अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप ये band gobi gosht को रोटी के साथ सर्व करें, बहुत ही मज़े की लगती है और ये ये रेसिपी बहुत ही आसान सी है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बनने वाली ये रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।